वहीं काशे हिंदू विश्विविद्याले में प्रदर्शन का दौर खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। IIT BHU में एक बार फिर छात्र धरने पर बैठे हैं। शान्तिपूर्ण धंग से धरना दे रहे छात्रों का कहना है कि अभी तक पुलिस इस घटना में लिप्त लोगों को नहीं पकड़ पाई है। ऐसे में हमें न्याय के लिए धरना देना पड़ रहा है। इस दौरान छात्र छात्राएं हाथों में पोस्टर लिए हुए हैं जिसमें इंडियन, इंस्टिट्यूट, फेड और क्रिमिनल कहा हैं लिखा हुआ है। बता दें कि IIT BHU की छात्रा से गन पॉइंट पर मोलेस्टेशन की घटना सामने आई थी। जिसके बाद छात्रों ने दिन भर प्रदशन किया था और सुरक्षा की मांग भी की थी। पुलिस अभी तक आरोपियों को पकड नहीं पाई है। विक्टिम के कमरे में लगातार पुलिस को आवाजाहिक करते हुए देखा गया है। आशंका है कि पुलिस गडबड़ी कर रही है। छात्र ने बताया कि पुलिस से गिरफतारी के बारे में पूछा जा रहा है तो वो कह रही है कि तीनों को एक साथ पकड़ेंगे। आखिर अलग-अलग पकड़ने में पुलिस को क्या दिक्कत है ये हमारी समझ से बाहर है। निरेशक कार्याले पर मौन प्रदर्शन कर रही है। या CBI को ये केस हैंड़वर करें और एक साथ एक टाइम बताएं ताकि कितना पकड़ पाएं या खुद कैपबल है क्या ये करने के लिए। ठीक है तो ये अभी जो मुवमेंट इधर हो रहे हैं ये बिलकुल साइलेंड और पीस्वल मुवमेंट रहेगा। कोई भी इंसिट्यूट की कुछ भी फेसिल्टीज का कोई डामेज नहीं होना चाहिए इस पूरे मुवमेंट के अंदर और हम अभी मैं पार्लिमेंट की तरव से और सारे स्टुडेंट की सरव से ये एक रिक्वेस्ट सारे प्रोफेसर्स और नोन डिचिंग स्टाफ को भी करता हूं कि अभी एक सेंसिबल मुद्दे के लिए एक जेन्मेन मुद्दे के लिए अभी इधर खड़े हैं ताकि फैकल्टी एंड नोन डिचिंग स्टाफ भी हमारे साथ इधर इस मुद्दे के सपोर्ट में खड़े हो